नमस्कार दोस्तों, COVID-19 Vaccination Certificate किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बारे में आपको हम बताने जा रहे हैं, तो सबसे पहले आपको COVID.gov.in पर अपना एकाउंट लोग इन करना पड़ेगा, तो चलते हैं, आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं किस तरह से डाउनलोड होता है, सबसे पहले COVID.gov.in पर आप जाएंगे, दिन बदिन COVID.gov.in पर नए नए फीचर आयड होते जा रहे हैं, और ये बहुत ही अच्छा है, ये सिस्टम बहुत ही अच्छा है, भारस सरकार ने जो ये अपनाया है, डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तमाल किया है, इसमें तो जैसे कि सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का आपसन आ गया पहले नहीं था, तो अगर आपको कहीं जरूरत पढ़ती है, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, और आप अपना फरूप दिखा सकते हैं, कि हमने वैक्सिन ले ली है, तो सबसे पहले यहां पर दोस्तों, आपको साइन इन करना पड़ेगा, तो आपको अपना मोबाइल नंबर डारना पड़ेगा, उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा, OTP डालेंगे, आपका एकाउंट लॉग इन हो जाएगा, चलिए आपको हम लॉग इन करके दिखाते हैं, यहां पर दोस्तों, इसमें नहीं अवालेबल है, लेकिन आप ग्रीन कलर से देख रहे होंगे, दोस्तों लग चुकी और दोस्तों जो है लगनी है, यहां पर ड्यू डेट 11 अगर्स 2021 और लाश्ट डेट 8 सिप्तमबर 2021, तो अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, अपना साइटिफिकेट तो वो कहां से आपको डाउनलोड होगा, तो चलिए आपको डिखाते हैं, जैसे कि आपने फस्तों ली है, उसके नीचे सर्टिफिकेट लिखा हुआ है, इस पे आपको सिंप्ली क्लिक कर देना है, और एक डाउनलोड का आइकन आएगा, वो चलेकेके, जैसे काणि दुबारा से डाउनलोड करना चाहते हैं, तो उसका यह नौटिफिकेशन है तो यहां पर download पर click करेंगे और आपका certificate download हो जाएगा अगर आपकी detail में कोई problem आ रही है तो rise and issue इस पर आप click करेंगे certificate correction merge multiple dose first provisional certificate as passport यहां से आप अपने डीटेल में करेक्शन करवा सकते हैं तो इसमें अगर आपको तो दाव करवा और में अपकर नाम गलत है या कोई प्राब्लम है या पास्टोर डीटेल आपकर वाना चाहते हैं तो जैसे कि certificate प्रवाइड करवाया गया है तो हो सकता है जैसे कि बाहर की यात्रा करने वाले लोगों को इसकी जरूरत पड़ती हो तो उसमें passport की detail एड़ करवाना हो तो आप यहां से एड़ करवा सकते हैं तो दोस्तों हमारा जो है यह certificate डाउनलोड हो चुका है तो उसको हम आपको दिखाते हैं कि यह हमारा certificate है जो कि डाउनलोड हो चुका है कुछ इस तरह से आपको दिखाई वेगा उसमें सारी डिटेल आपको सो होंगी किया नाम है आपका उम्र कितमी है जेंडर क्या है और आपकी डिप्रूंसी इसमें इसमें इस्तेमाल की गई है को blem days reference ाई-डी है कौन सा वैक्सीं आपको लगा है कौन सी कम्पणी का क्या नाम हो इसका और किस डेट में आपको लगा है और अगला आपको कब लग उसकी भी डेर इसमें मेंसन होगी टीक्झा आपको किसमें लगा लगाया था उसका क्या नाम है किस जगें पर आपको लगा था तो कि हुँचिके साठीज इसमें उस्ता हो रही है और हमारा जो है कर लगेगा उसकी डिटेल इसमें आपको लॉग इन करेंगे तो मिल जाएगा और एक इसमें अभी हमारा 37 डेस लेट है यानि कि 37 दिन बाद हम जो है दूसरा डोज लगवा सकते हैं तो दोस्तों ये कोविन पोल्टल पर ये बहुत विज्य सुरुवात रही है भारत सरकार की अगर इस तरह की सुरुवात नहीं करता तो वैक्सीन लगाने में बहुत सारी समस्याई आशकती थी जैसे की सबसे पहले डाक्टरों को वैक्सीन दी गई है उसके बाद में वैक्सीन लगाई और यह बहुत ही successful रहा तो उम्मीद करते हैं कि हो सकता है आगे जो है जैसे कि बच्चों को टीके लगते हैं तो वो भी इसी तरह से सारी डिटेल उनकी डेटा उनका कलेक्ट होता रहे तो अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें और हमा अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार